नमस्कार दोस्तों, CASS Classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा CASS Classes का परिवार अच्छा होगा। लगातार CASS Classes के परिवार में वृद्धि भी हो रही है। प्यारे साथियों, आज मैं आपके सामने एक बार करंट अफेयर की फिर से सबसे शानदार, सबसे ज़बरदस्त, सबसे बेहतरीन क्लास आपके सामने लेके आया हूं। और ये जो करंट अफेयर के क्वेश्चन है या इस वीडियो में जो हम करंट अफेयर के क्वेश्चन देखेंगे वो स्पेशल SSC के लिए और हाल फिलहाल के अंदर जो विशेष रूप से जो दिल्ली पुलिस है उसके लिए ताबूत की कील साबित होंगे। तो प्यारे साथियों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात आपसे बता दूं, यदि आप एक्चुअल में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो ही वीडियो देखें। एक्चुअल में आप पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो ही वीडियो देखें, और यदि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो साथ के साथ में कॉपी पेन भी लेके बैठे रहें, साथ के साथ में पॉइंटों को नोट करते रहें, क्योंकि रोज करंट अफेयर की क्लास आती है। सबसे शानदार, सबसे जबरदस्त तरीके से हम करंट अफेयर पढ़ रहे हैं। देखें, आज का हमारा पहला क्वेश्चन, भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच किस महासागर में अभ्यास हो रहा है? भारत और फ्रांस, दोस्तों ध्यान रखिएगा, भारत और फ्रांस, भारत और फ्रांस की जो नेवी है, भारत और फ्रांस की जो नौसेना है, इसके बीच में कौन से महासागर में, भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच में कौन से महासागर में अभ्यास हो रहा है? तो आप बता देना, भारत और फ्रांस के बीच में कौन से महासागर के अंदर अभ्यास चल रहा है? तो आप बता देना अटलांटिक महासागर में। अटलांटिक महासागर, ये आप क्वेश्चन बड़ा ही शानदार है, ध्यान रखिएगा। आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा कि भारत हाल ही के अंदर भारत और फ्रांस के बीच या भारत और फ्रांस की नेवी के बीच में कौन से महासागर में अभ्यास हुआ है? तो आप बता देना अटलांटिक महासागर। जिक्र दोस्तों अटलांटिक महासागर का आया है तो ध्यान रखिएगा, पूरे वर्ल्ड का या हम कह दें कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा महासागर जिसका नाम प्रशांत महासागर है, लेकिन पूरे विश्व का दूसरा बड़ा महासागर का यदि जिक्र किया जाए तो पूरे विश्व का दूसरा बड़ा महासागर जिसका नाम अटलांटिक महासागर है। ये अटलांटिक महासागर जिसकी आकृति अंग्रेजी का जो एस वर्ड होता है एस, वैसी आकृति इसकी है। अटलांटिक महासागर जिसकी आकृति का यदि हम जिक्र करें तो अंग्रेजी का जो एस वर्ड होता है उसके जैसी आकृति है अटलांटिक महासागर की। लेकिन प्यारे साथियों, ये जो अटलांटिक महासागर है जहां पर भारत और फ्रांस की नेवी अभ्यास कर रही है, इस अटलांटिक महासागर का दूसरा नाम अंध महासागर भी है। इस अटलांटिक महासागर को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो आप बता देना अंध महासागर के नाम से भी इस अटलांटिक महासागर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इंडियन एयरफोर्स ने, क्वेश्चन सुनिएगा, पहले क्वेश्चन सुने फिर मैं बोर्ड के ऊपर लिखूंगा, फिर उसको भाई साहब अपन सोल्व करेंगे।
हाल ही में इंडियन एयरफोर्स ने दो हज़ार पच्चीस तक किन विमानों को बाहर करने का फैसला लिया है? हाल ही के अंदर जो अपने पास में इंडियन एयरफोर्स है, भारत की शान इंडियन एयरफोर्स, इस इंडियन एयरफोर्स ने दो हज़ार पच्चीस तक कौन से विमानों को कौन से विमानों को बाहर करने का फैसला लिया है? कौन से विमानों को बाहर करने का फैसला लिया है? तो लाडलो आप बता देना मिग इक्कीस, मिग इक्कीस। हाल ही के अंदर इंडियन एयरफोर्स ने बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि हम दो हज़ार पच्चीस तक मिग इक्कीस जो विमान है उनको इंडियन एयरफोर्स से बाहर कर देंगे। क्यों? इसके पीछे का कारण रहा है क्योंकि हाल ही के अंदर, हाल फिलहाल में ऐसी घटनाएं देखी गई जब कोई पायलट कुछ एयरफोर्स के जवानों के साथ में मिग इक्कीस को लेके चला और कुछ दूरी तय करने के बाद ही मिग इक्कीस दुर्घटनाग्रस्त हो गया। उसमें हमारे भारतीय सेना सॉरी भारतीय वायुसेना के कुछ जो व्यक्ति वहां पर लगे हुए थे, भारतीय वायुसेना के अधिकारी वगैरह है या पायलट वगैरह है, वो शहीद भी हुए हैं। ये हाल फिलहाल में कुछ वर्षों के अंदर देखा गया है, जिसके कारण मिग इक्कीस को स्थानीय भाषा में उड़ता हुआ ताबूत भी कहा जाता है। और अब इंडियन एयरफोर्स ने फैसला लिया है कि हम मिग इक्कीस को या मिग ट्वेंटी विमानों को दो हज़ार पच्चीस तक इंडियन एयरफोर्स से बाहर कर देंगे। लेकिन लाडलो, इस प्रश्न में जिक्र मिग इक्कीस का आया है, तो ये मिग इक्कीस विमान जो है ये उन्नीस सौ पचपन में उन्नीस सौ पचपन में रूस की कंपनी ने इनको बनाया था। भारतीय वायुसेना के अंदर मिग इक्कीस को उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर शामिल किया गया था और उस समय ये लगभग आठ सौ विमान भारतीय वायुसेना के अंदर शामिल किए गए थे। लेकिन लाडलो, मैं आपसे एक बात बता दूं, मिग इक्कीस जो काफ़ी पुराना विमान है, अब भारत के अंदर या विदेशों के अंदर अत्याधुनिक प्रणाली का इस्तेमाल किया जा रहा है। वो चीज़ें जो आज के समय के अनुसार होनी चाहिए वो मिग इक्कीस के अंदर नहीं है। यदि इसका भाई साहब बदलाव भी किया जाए तो कितना बदलाव करेगा, थोड़ा बहुत बदलाव हो जाता है जी, उसके बाद भी दुर्घटनाग्रस्त होता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। इनको एयरफोर्स दो हज़ार पच्चीस तक मिग इक्कीस को बाहर कर देगी। उस समय तक बहुत से विमान हम बना चुके होंगे, भारतीय कंपनियां बना चुकी होगी या विदेशों से कुछ भयंकर विमान या लड़ाकू विमान भारत में आ चुके होंगे, ठीक है। लेकिन जिक्र इंडियन एयरफोर्स का आया है तो आप ध्यान रखिएगा, इंडियन एयरफोर्स डे आठ अक्टूबर को मनाते हैं, आठ अक्टूबर को। इंडियन एयरफोर्स के वर्तमान में चीफ कौन है? विवेक राम चौधरी। विवेक राम चौधरी ये वर्तमान में इंडियन चीफ मार्शल है, इंडियन एयरफोर्स के चीफ है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसकी याद में डाक टिकट जारी किया गया है? बहुत शानदार क्वेश्चन है। हाल ही में किसकी याद में, हाल ही में किसकी याद में डाक टिकट जारी किया गया है? हाल ही में किसकी याद में डाक टिकट जारी किया गया है? तो आप बता देना पिंगली वेंकैया की याद में, पिंगली वेंकैया की याद में हाल ही के अंदर डाक टिकट जारी किया गया है। अब इस पिंगली वेंकैया ने ऐसा क्या कर दिया कि जिसकी याद में भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया, या इस पिंगली वेंकैया ने ऐसा क्या कर दिया जिसकी याद में भारत सरकार को डाक टिकट जारी करना पड़ा? एक्चुअल में आपने तिरंगे झंडे का नाम सुना होगा और हाल फिलहाल के अंदर आपने देखा होगा पंद्रह पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य में तिरंगा अभियान की शुरुआत भी की गई है। हर घर तिरंगा अभियान लगभग बीस करोड़ बीस करोड़ घरों का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। लेकिन लाडलो, मैं आपसे क्वेश्चन बता दूं कि ये जो पिंगली वेंकैया है ये वही है, वही व्यक्ति है जिसने झंडे का डिजाइन तैयार किया था। जो अपना राष्ट्रीय ध्वज है ना, राष्ट्रीय ध्वज, उस राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन करने वाला व्यक्ति कौन हुआ करता था? तो ये पिंगली वेंकैया ही हुआ करता था जिसने राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था। अब राष्ट्रीय ध्वज का जिक्र आया है तो बहुत बार जीके के क्वेश्चन बनते हैं कि राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है, तीन अनुपात दो। लेकिन कभी कभार एग्जामिनर अपने आप में बहुत ही ज़्यादा चतुर बनता है और वो एग्जामिनर चौड़ाई और लंबाई का अनुपात लिख देता है, लेकिन बच्चों को तीन अनुपात दो ही याद रहता है, लंबाई और चौड़ाई। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पूछे तो तीन अनुपात दो, और दोस्तों चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछे तो दो अनुपात तीन। अब जिक्र इस पर्सन में राष्ट्रीय ध्वज का आया है जिसका डिजाइन पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। ये राष्ट्रीय ध्वज जो संविधान के अंदर, जो संविधान में बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में अपनाया गया था, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर इस राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था। ये आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। राष्ट्रीय ध्वज में तीन कलर होते हैं। सबसे ऊपर जो कलर होता है वो कलर जिसका नाम केसरिया, उसके बाद में अपने पास में नाम आता है सफेद, और उसके बाद में कलर आता है हरा। यदि आप राष्ट्रीय ध्वज फहरा रहे हैं, यदि आप राष्ट्रीय ध्वज फहरा रहे हैं तो सबसे ऊपर कलर होना चाहिए केसरिया, उसके बीच में सफेद और बीच में नीचे वाला कलर हरा होना चाहिए। लेकिन जब दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज का जिक्र आता है तो राष्ट्रीय जो ध्वज है ना, राष्ट्रीय ध्वज, इसके बीच में एक चक्कर भी है, इसके बीच में एक चक्कर भी है। लेकिन उस चक्कर से पहले राष्ट्रीय ध्वज के अंदर चरखा हुआ करता था, चरखा, महात्मा गांधी का चरखा।
उन्नीस सौ सैंतालीस में चरखे को हटाकर ये राष्ट्रीय चक्र जोड़ा गया था, जो सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। लेकिन इसी के साथ में मैं आपसे एक बात क्लियर कर दूं कि पहले ना पहले सिर्फ राष्ट्रीय ध्वज सरकारी स्मारकों के ऊपर, सरकारी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स है, सिर्फ वहीं पर फहराया जाता था। लेकिन दो हज़ार दो के अंदर ऐसा संविधान के अंदर संसद में बिल लाया गया, संविधान के अंदर संशोधन किया गया कि राष्ट्रीय ध्वज को भाई साहब कोई भी व्यक्ति फहरा सकता है। लेकिन हाल फिलहाल में बीजेपी सरकार ने कहा है कि राष्ट्रीय ध्वज जिसका जब मन करे तब फहराएं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सभी लोग अपने घरों के ऊपर फहरा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो प्यारे साथियों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही है ना, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें, क्योंकि आप शेयर करेंगे उसके बाद ही मेरा कुछ हो सकता है। ठीक है, तो आप शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए, मेरा भी हौसला बढ़े और बेहतरीन तरीके से हम लगातार पढ़ते रहें। तो ये क्वेश्चन आप साथ के साथ में नोट कर लीजिए। ये जो प्रश्न अभी हमने करवाए हैं, इन प्रश्नों को, इन दोस्तों इन प्रश्नों को साथ के साथ में आप नोट कर लीजिए। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देखें। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले किस हवाई युद्ध अभ्यास में भारत शामिल होगा? ऑस्ट्रेलिया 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 के अंदर भाई साहब, ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक युद्ध अभ्यास होगा। युद्ध अभ्यास नहीं कह सकते हम, यु, हवाई युद्ध अभ्यास कहेंगे। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले किस हवाई युद्ध अभ्यास में भारत शामिल होगा? किस हवाई युद्ध अभ्यास में भारत शामिल होगा? तो ऑस्ट्रेलिया में एक अभ्यास होगा जिसका नाम पिच ब्लैक अभ्यास है। पिच ब्लैक, ध्यान रखें, पिच ब्लैक अभ्यास में ये शामिल होगा भारत। एक्चुअल में जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो पिच ब्लैक अभ्यास है ना, पिच ब्लैक जो अभ्यास है, ये भाई साहब पिच ब्लैक अभ्यास पहली बार उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ था और पिच ब्लैक अभ्यास प्रत्येक दो साल के अंदर ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाता है। अब की बार इस पिच ब्लैक अभ्यास में कुल सत्रह देश हिस्सा लेंगे, इसमें सौ विमान हिस्सा लेंगे और इसमें पच्चीस सौ सैनिक हिस्सा लेंगे। ध्यान रखना, क्वेश्चन बेहद शानदार है, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है कि हाल ही के अंदर ऑस्ट्रेलिया में होने वाले हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले हवाई युद्ध अभ्यास में किस हवाई युद्ध अभ्यास में भारत शामिल होगा? तो उस हवाई युद्ध अभ्यास का नाम पिच ब्लैक है। इस पिच ब्लैक अभ्यास में टोटल सत्रह देश शामिल होंगे, टोटल सत्रह देशों के सौ विमान शामिल होंगे और सौ टोटल सत्रह देशों के पच्चीस सौ सैनिक शामिल होंगे, मिलिट्री के जवान शामिल होंगे। लेकिन अब अपने पास में बहुत ही जबरदस्त प्रश्न ये बनता है कि ये जो हवाई युद्ध अभ्यास है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो प्रत्येक दो साल में होता है, जिसका नाम पिच ब्लैक है। ये पिच ब्लैक हवाई युद्ध अभ्यास पहली बार उन्नीस सौ इक्यासी में आयोजित किया गया था। ऑस्ट्रेलिया का पर्सन, ऑस्ट्रेलिया का जेकर इस पर्सन में आया है तो मैं आपसे बता दूं, ऑस्ट्रेलिया जिसकी राजधानी कैनबरा है, ऑस्ट्रेलिया जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर स्थित है, <coughs> सॉरी भाई, ऑस्ट्रेलिया <coughs> जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर स्थित है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में टोटल देश चौदह हैं, पूरा सबसे बड़ा देश ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का एकमात्र देश ऑस्ट्रेलिया है जो पूरे महाद्वीप के ऊपर फैला है, और ऑस्ट्रेलिया देश पूरे महाद्वीप के चौरासी परसेंट हिस्से के ऊपर फैला है, ये ध्यान रखिएगा। हाल ही में I T B P के नए निदेशक कौन बने हैं? प्यारे साथियों, कुछ समय पहले तक I T B P का जो नया निदेशक, I T B P का जो निदेशक था, महानिदेशक था, उसका नाम संजय अरोड़ा था। वो दिल्ली पुलिस का कमिश्नर बन गया। जैसे ही संजय अरोड़ा दिल्ली पुलिस का कमिश्नर बना, I T B P में महानिदेशक का पद, डी जी का पद खाली हो गया। अब I T B P का नया डी जी महानिदेशक कौन बना है? हाल ही में I T B P, ध्यान रखिएगा, I T B P Indo Tibetan border police, Indo Tibetan border police, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। भारत और चीन की जो सीमा सीमा रेखा है उसकी रक्षा करने के लिए I T B P की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। और ये I T B P जिसका वर्तमान में महानिदेशक कौन बना है, वर्तमान में महानिदेशक कौन बना है, तो आप बता देना सुजाय सुजाय लाल सुजाय लाल थाउसेन थाउसेन सुजाय लाल थाउसेन, ये भाई साहब वर्तमान में I T B P का चीफ बना है। प्यारे साथियों, बड़ा शानदार क्वेश्चन है। हाल ही में I T B P का नया महानिदेशक कौन बना है? सुजाय लाल थाउसेन बने हैं। और ये सुजाय लाल थाउसेन उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के I P S अधिकारी हैं और इनका कैडर कौन सा रहा है? मध्य प्रदेश इनका कैडर रहा है। कहने का मतलब जो हाल फिलहाल में सुजाय ला, सुजाय लाल थाउसेन I T B P का महानिदेशक बना है, वो उन्नीस सौ अट्ठासी मध्य प्रदेश कैडर का I P S अधिकारी है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देखिए एक बार। हाल ही में पी आई बी, प्रेस जो इंफॉर्मेशन ब्यूरो है उसका, हाल ही में पी आई बी का प्रधान महानिदेशक कौन बना है? प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नौ में हुई थी और दोस्तों जिसका मुख्यालय न्यू दिल्ली के अंदर है, न्यू दिल्ली में। और इस पीआईबी पीआईबी का नया प्रधान महानिदेशक प्रधान महानिदेशक कौन बना है? तो आप बता देना सत्येंद्र प्रकाश, सत्येंद्र प्रकाश ये भाई साहब पी आई बी का महानिदेशक बना है। आपसे क्वेश्चन एग्जामिनर पूछेगा कि हाल ही में P I B press information bureau का नया प्रधान महानिदेशक कौन बना है? तो आप बता देना प्रधान महानिदेशक सत्येंद्र प्रकाश बना है। पी आई बी जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। आज भारत की राजधानी भी नई दिल्ली है। पहले भारत की राजधानी भाई साहब दिल्ली थी और दिल्ली से पहले कलकत्ता। और दोस्तों कलकत्ता का नाम बदलकर कोलकाता हो गया। और कलकत्ता का नाम बदलकर कोलकाता कब हुआ था इसका भी जिक्र हम आगे आने वाले क्वेश्चन में करेंगे, अभी नहीं बताएंगे, आगे आने वाले क्वेश्चन में करेंगे। तो बड़ा ट्विस्ट है, आप वीडियो पूरी देखें, बहुत ही जबरदस्त तरीके से आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये देखें एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में the journey of nation पिचहत्तर ईयर ऑफ इंडियन इकोनॉमी नामक पुस्तक किसने लिखी है? देखो एक बार क्या पुस्तक है, the journey. हाल ही में the journey of nation, the journey of nation, the journey of nation पिचहत्तर ईयर, पिचहत्तर seventy five year, seventy five years of Indian economy, of Indian economy, Indian economy पुस्तक किसने लिखी है? बहुत जबरदस्त पर्सन है। हाल ही के अंदर एक पुस्तक का विमोचन किया गया है, हाल ही के अंदर एक पुस्तक लिखी गई है जो भारतीय इकोनॉमी के ऊपर लिखी गई है, लेकिन उस पुस्तक का नाम है the journey of nation पिचहत्तर ईयर ऑफ इंडियन इकोनॉमी। मतलब पिचहत्तर साल में भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, कैसा बताया गया है अर्थव्यवस्था के अंदर, अर्थव्यवस्था के बारे में, भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में इस पुस्तक के अंदर जिक्र मिलता है। एक्चुअल में ये पुस्तक लिखी किसने, ये पुस्तक किसकी है? तो ये पुस्तक किसकी है तो आप बता देना संजय बारू की पुस्तक है लाडलो, संजय बारू। हाल ही के अंदर ये पुस्तक लिखी गई है, ये संजय बारू की। भारत का पहला राज्य जिसने ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सा ई टैक्सी सेवा शुरू की है। हाल ही के अंदर भारत का पहला स्टेट, हाल ही में भारत का पहला राज्य जिसने सरकारी सरकारी ई टैक्सी सेवा की शुरुआत की है। हाल ही में भारत का पहला राज्य जिसने सरकारी ई टैक्सी सेवा की शुरुआत की है, तो आप बता देना सरकारी ऑनलाइन ई टैक्सी सेवा की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बना है। क्वेश्चन क्या है समझने की कोशिश कीजिए, साथ ही साथ में आप लिखने का कष्ट भी करें। भारत का पहला ऑनलाइन ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला स्टेट कौन सा बना है? तो आप बताएंगे केरल। केरल जिसने हाल ही के अंदर एक टैक्सी ऑनलाइन ई टैक्सी सेवा की शुरुआत की है, तो उस ऑनलाइन ई टैक्सी सेवा का नाम क्या है, उसका नाम क्या रखा गया है? तो केरला सवारी, केरला सवारी इसका नाम रखा गया है। प्यारे साथियों, पर्सन में केरल का जिक्र आया है, तो केरल जिसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है, ये केरल एक राज्य के रूप में उन्नीस सौ इकसठ में बना था। ये केरल जिसका मुख्यमंत्री कौन है? तो पिनाराई विजयन। केरल जिसका मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन इसका मुख्यमंत्री है। ये केरल जिसका राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ये केरल का राज्यपाल है, ध्यान रखिएगा, जो उन्नीस सौ इकसठ में उभर के आया था। आरिफ मोहम्मद खान नहीं, स्टेट बना था केरल उन्नीस सौ इकसठ में। नेक्स्ट पॉइंट, हाल ही में हाल ही में किसने good for you good for planet अभियान शुरू किया है? हाल ही में किसने गुड फॉर you, हाल ही में किसने good for you good for planet, good for planet, हाल ही में किसने good for you good for planet अभियान शुरू किया है? तो आप बता देना डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने। ध्यान रखें भाई साहब, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। हाल ही में किसने गुड फॉर you और गुड फॉर प्लानेट अभियान शुरू किया है? हाल ही में good for you good for planet अभियान डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने स्टार्ट किया है। Good for you good for planet. अब इस पर्सन में लाडलो जिक्र डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का आया है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ के अंदर की गई थी और इसका मुख्यालय डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का कहाँ है? तो एक स्थान पड़ता है गैलैंड स्थान। ये गैलैंड स्थान कहाँ पर पड़ता है लाडलो? स्विट्जरलैंड में पड़ता है। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड कहाँ है दोस्तों? यूरोप में। और यूरोप महाद्वीप का जो खेल ग्राउंड है, यूरोप का playground of Europe, playground of Europe, playground of Europe के नाम से भी किसे जानते हैं? स्विट्जरलैंड को। स्विट्जरलैंड जिसकी राजधानी क्या है? बर्न स्विट्जरलैंड की राजधानी है। लेकिन स्विट्जरलैंड का सबसे बड़ा शहर यदि हम पूछे आपसे कि स्विट्जरलैंड का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो ज्यूरिख। ज्यूरिख ये स्विट्जरलैंड का सबसे बड़ा शहर है। और स्विट्जरलैंड जो यूरोप में है, और यूरोप में देशों की संख्या अड़तालीस है। टोटल यदि कंट्री हम यूरोप में देखें तो टोटल कंट्री अड़तालीस है, ये आप ध्यान रखिएगा यूरोप कंटिनेंट में, यूरोप महाद्वीप के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा ही शानदार प्रश्न है। महिलाओं के प्रवासन और तस्करी को रोकने के लिए महाराष्ट्र ने किस राज्य के साथ में समझौता किया है? महिलाओं के प्रवासन, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। महिलाओं के प्रवासन, महिलाओं के प्रवासन व तस्करी को रोकने के लिए, महिलाओं के प्रवासन व तस्करी को रोकने के लिए महाराष्ट्र ने किस राज्य के साथ में समझौता किया है? तो आप बता देना आंसर वेस्ट बंगाल के साथ में समझौता किया है। बहुत जबरदस्त तरीके से हम पढ़ेंगे कि हाल ही के अंदर महिलाओं के प्रवासन व तस्करी को रोकने के लिए, हाल ही में महिलाओं के प्रवासन व तस्करी को रोकने के लिए महाराष्ट्र ने कौन से राज्य के साथ में समझौता किया है? तो आप बता देना पश्चिम बंगाल के साथ में समझौता किया है, पश्चिम बंगाल के साथ में।
जिक्र लाडलो क्वेश्चन में पश्चिम बंगाल का आया है, तो पश्चिम बंगाल एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में बना था। आज इस पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी है और आज इस पश्चिम बंगाल का यदि हम राज्यपाल देखें कि वर्तमान में राज्यपाल कौन है, तो एल गणेशन, एल गणेशन पश्चिम बंगाल का राज्यपाल है। ये एल गणेशन ने किसका स्थान लिया है, तो आप बता देना जगदीप धनखड़ का। जगदीप धनखड़ कहाँ गए या इस्तीफा क्यों दे दिया? क्योंकि जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है। ध्यान रखें, बड़ा ही शानदार प्रश्न है, उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया और वो जगदीप धनखड़ जो इस्तीफा देते हैं उसके बाद में पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल बनते हैं। और पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल कौन बने थे, तो आप बता देना कौन बने हैं, एल गणेशन। लेकिन इसी प्रश्न में जिक्र महाराष्ट्र का भी है। महाराष्ट्र जिसका मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे है और ये मुख्यमंत्री जो महाराष्ट्र का एकनाथ शिंदे है ये बीसवें नंबर का मुख्यमंत्री है। लेकिन इसी के साथ में लाडलो मैं आपसे एक बात और क्लियर कर दूं कि महाराष्ट्र जिसका राज्यपाल कौन है, तो महाराष्ट्र जिसका राज्यपाल कौन है, तो आप बता देना महाराष्ट्र का राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी है। लेकिन हमें ये तो पता चल गया कि वेस्ट बंगाल जो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में बना था, सॉरी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में बना था, तो ये जो महाराष्ट्र है ये कब बना था, तो आप बता देना महाराष्ट्र एक मई उन्नीस सौ साठ के अंदर महाराष्ट्र बना था, नाइनटीन सिक्सटी के अंदर। लेकिन पश्चिम बंगाल जिसकी राजधानी कलकत्ता है, और पश्चिम बंगाल की जो राजधानी है ना, पश्चिम बंगाल की राजधानी वो कलकत्ता, <clears throat> पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता, अब कोलकाता, कलकत्ता का नाम बदल के कोलकाता कब किया गया था, दो हज़ार एक में किया गया था। इसी के साथ में आज की इस वीडियो में हम इतने ही प्रश्न करेंगे। और दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें। आप अपने दोस्तों से बोलें कि वो CASS Classes के ऊपर आएँ, मेरे साथ जुड़ें, क्योंकि यहाँ बिना बकवासबाजी के, बिना किसी बातों के सीधे पढ़ाई की बातें होती हैं। और यदि दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो आप वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। ऐसा प्रण लीजिए कि जब भी हम वीडियो देखेंगे शेयर करेंगे, क्योंकि जब आप वीडियो देखते हो तो शेयर करने में बड़ी मुश्किल से दस सेकंड लगते होंगे। आपका दस सेकंड मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। तो आप, मैं आपके लिए बहुत कुछ करूंगा, तो आप थोड़ा सा, मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूं कि आप भी मेरे लिए एक शेयर करेंगे। और जितने भी स्टडी ग्रुप में आप जुड़े हैं किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर जरूर करें। तो प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय हरियाणा, धन्यवाद।